नमस्कार दर्शकों, dharmik chamatkar में आप सभी का स्वागत है। आज हम आप सभी को सावित्री और सत्यवान की अमर प्रेम कथा सुनाएंगे। सावित्री का जन्म एक शक्तिशाली और धार्मिक राजा अश्वपति और उनकी पत्नी मालवी के यहाँ हुआ था। अश्वपति राजा थे, परंतु उनके जीवन में एक कमी थी, उनकी कोई संतान नहीं थी। कई वर्षों तक संतान की प्राप्ति के लिए उन्होंने कठोर तपस्या की और भगवान सूर्यदेव की उपासना की। उनकी भक्ति से प्रसन्न होकर देवी सावित्री ने उन्हें आशीर्वाद दिया और उन्हें एक कन्या की प्राप्ति हुई। इस कन्या का नाम देवी के नाम पर सावित्री रखा गया। सावित्री न केवल रूप में अपूर्व थी, बल्कि बुद्धिमान, वीर और धर्मनिष्ठ भी थी। उनके बचपन के दिनों से ही लोग उनकी सुंदरता और बुद्धिमत्ता की प्रशंसा करते थे। जब वह विवाह योग्य हुई तो उनके पिता अश्वपति ने उनसे कहा कि वह स्वयं एक योग्य वर का चुनाव करें। सावित्री ने अपने पिता की आज्ञा का पालन करते हुए देश विदेश में भ्रमण किया और कई राजकुमारों से मिली। एक दिन जंगल में उसने सत्यवान नाम के राजकुमार को देखा, जो लकड़ी काटने का कार्य कर रहा था। सत्यवान एक वनवासी राजा द्युत्समसेन का पुत्र था, जिसने अपनी दृष्टि खो दी थी और अपने राज्य से निष्कासित होकर वन में रहने को मजबूर था। सत्यवान का विनम्र स्वभाव, उसकी निस्वार्थ सेवा भावना और उसके प्रति गहरा स्नेह देखकर सावित्री ने उसे अपना जीवन साथी चुना। सावित्री ने अपने पिता से अपनी इच्छा प्रकट की, लेकिन उसी समय नारद मुनि वहां उपस्थित हुए और उन्होंने सावित्री के विवाह के निर्णय पर चिंता जताई। नारद मुनि ने कहा, सत्यवान एक महान व्यक्ति है, परंतु उसका जीवन केवल एक वर्ष और शेष है, उसकी मृत्यु निश्चित है। ये सुनकर राजा अश्वपति चिंतित हो गए और उन्होंने सावित्री को इस विवाह करने से मना कर दिया, लेकिन सावित्री अपने निर्णय में अडिग रही। उसने कहा, धर्म, प्रेम और निष्ठा के आधार पर मैंने सत्यवान को चुना है। मैं किसी भी परिस्थिति में अपने निर्णय से पीछे नहीं हट सकती। ये सुनकर राजा अश्वपति ने उसकी इच्छा का सम्मान किया और सावित्री का विवाह सत्यवान से हो गया। विवाह के बाद सावित्री अपने ससुराल में रहने लगी। सत्यवान एक आदर्श पति थे और सावित्री अपनी सास और ससुर की सेवा में लगी रहती थी। वह अपने पति से अत्यधिक प्रेम करती थी और उसे हर पल उसके जीवन के खतरे की याद रहती थी, परंतु उसने कभी किसी से ये बात साझा नहीं की। सत्यवान की मृत्यु के दिन को आने में अब कुछ ही समय शेष था। सावित्री ने उसी दिन कठोर व्रत का पालन करने का निश्चय किया। वह तीन दिनों तक बिना अन्न और जल के रही। जब वह दिन आ गया तो सावित्री ने सत्यवान के साथ जंगल जाने की इच्छा जताई। सावित्री ने उससे कहा कि आज का दिन अत्यधिक कठिन होगा, लेकिन सावित्री ने दृढ़ता से अपने साथ जाने की जिद की। जंगल में सत्यवान लकड़ी काटने में लगा हुआ था, तभी अचानक उसे अत्यधिक थकान महसूस हुई। वह अचेत होकर गिर पड़ा। यह वही समय था जब यमराज सत्यवान के प्राण लेने के लिए आए थे। सावित्री ने यमराज को देखा और अपने पति के प्राण बचाने की प्रार्थना करने लगी। यमराज ने कहा, हे पतिव्रता स्त्री, सत्यवान की आयु समाप्त हो चुकी है। तुम्हारा उसके प्रति अद्वितीय प्रेम है, लेकिन मैं उसे अपने साथ ले जाने के लिए बाध्य हूँ। ये सुनकर सावित्री यमराज के पीछे पीछे चलने लगी। उसने यमराज की स्तुति की और अपने पति के जीवन के लिए उनसे विनती की। यमराज उसकी भक्ति और निष्ठा से प्रभावित हुए और उसे वरदान देने को तैयार हो गए। सावित्री ने पहले वरदान में अपने ससुर को उनका राज्य और नेत्र ज्योति वापस मांगी। यमराज ने यह वरदान स्वीकार किया। फिर सावित्री ने अपने माता पिता के लिए संतान सुख का वरदान मांगा। यमराज ने ये वरदान भी दे दिया। तीसरे वरदान के रूप में सावित्री ने अपने सौभाग्य और संतान प्राप्ति का आशीर्वाद मांगा। यमराज ने बिना सोचे ये वरदान भी दे दिया, लेकिन फिर उन्हें ये महसूस हुआ कि यदि सत्यवान जीवित नहीं रहा तो सावित्री को संतान कैसे मिल सकती है। इस पर यमराज ने सत्यवान के प्राण वापस लौटा दिए। यमराज ने सत्यवान को जीवित कर दिया और कहा, तुम्हारी भक्ति और प्रेम ने मुझे पराजित कर दिया है। सत्यवान अब दीर्घायु होगा और तुम दोनों का जीवन सुख में होगा। ये कहकर यमराज सत्यवान के प्राण लौटा गए। सत्यवान होश में आ गए और सावित्री की ओर देखा तो उसे कुछ भी याद नहीं था, लेकिन वह सावित्री की ओर देखकर मुस्कुराया। सावित्री ने अपने अद्वितीय साहस और बुद्धिमत्ता से अपने पति का जीवन बचा लिया। वह अपने ससुराल लौटी और अपने सास ससुर को ये सुखद समाचार सुनाया। राजा द्युमत्सेन को उनकी दृष्टि वापस मिल गई और वह अपने राज्य में पुनः प्रतिष्ठित हो गए। सत्यवान और सावित्री का जीवन खुशहाल और समृद्ध हो गया। सावित्री और सत्यवान की ये प्रेम कथा समर्पण, निष्ठा और साहस का प्रतीक है। सावित्री की दृढ़ता और अपने पति के प्रति उसकी अगाध निष्ठा ने मृत्यु जैसे अटल सत्य को भी परास्त कर दिया। ये कहानी बताती है कि सच्ची भक्ति और निष्ठा से इंसान असंभव को भी संभव बना सकता है। सावित्री ने अपने जीवन में आने वाली कठिनाइयों को धैर्य और दृढ़ विश्वास से पार किया और ये संदेश, ये कहानी देती है कि प्रेम और समर्पण जीवन की सबसे बड़ी शक्ति है। इस कथा को भारतीय संस्कृतियों में स्त्रियों के आदर्श के रूप में देखा जाता है। सावित्री को एक आदर्श पति के रूप में माना जाता है, जिसने अपने पति के लिए जीवन और मृत्यु से भी संघर्ष किया। आपको सावित्री और सत्यवान की ये अमर प्रेम कथा कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइएगा। और अभी तक आपने हमारे चैनल dharmik chamatkar को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करिएगा। धन्यवाद।